वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ट्रेन पर आधारित प्रश्न। Time Speed Distance का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन कैसे कैसे पूछे जाते हैं उन सबको हम डिस्कस करेंगे और प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चंस को भी करेंगे। Basic to Advance लेवल का ये क्लास रहेगा, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो क्या है, ये नए टाइप के प्रश्न हैं। इसमें क्या होता है कि कई बार होता है कि एक ट्रेन होती है, ठीक है, ट्रेन है और एक पुल को पार करती है, ठीक है, पुल को पार करती है तो पुल को पार करने में आपको कई बार Speed दे दी जाएगी, ठीक है, Speed अगर दे दी जाएगी तो Time पूछ लेगा, ठीक है, और अगर Time दे दिया जाएगा तो Speed पूछ लेगा। दूसरी एक समस्या ये होती है कि Speed और Time की यूनिट कई बार सेम नहीं होती है, कई बार मीटर पर सेकंड होगी और कई बार किलोमीटर पर आर होगी, और Time कभी मिनट में होगा, कभी सेकंड में होगा, कभी घंटे में होगा। तो इसके लिए आप क्या है कि उनको चेंज कर लें और मतलब एक ही यूनिट में चेंज कर लें, फिर ये फार्मूला लगाना है। तो यहाँ पे एक बात समझने की कोशिश करना कि ये ट्रेन है और ये ब्रिज को अगर पार करेगा तो मान लो यहाँ तक ब्रिज है, ऐसे मान लो यहाँ तक ब्रिज है और ट्रेन एकदम यहाँ पे खड़ी है ब्रिज के किनारे पे। अब ये पार करेगी तो ट्रेन को कितनी दूरी चलनी होगी, तो एक चीज़ समझने की कोशिश करना कि यहाँ पे मान लो ट्रेन का ड्राइवर बैठा है, तो ट्रेन का ड्राइवर यहाँ से चलना शुरू किया, यहाँ से स्टार्ट की ट्रेन, ठीक है। अब ट्रेन पहले तो इस पे जाएगी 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 जाएगी, ठीक है, यहाँ तक। अब मान लो यहाँ पे अगर ड्राइवर आ गया, ठीक है, तो ट्रेन तो यहाँ तक होगी, कहीं इसी के अंदर होगी, तो ये पार करना इसे कहेंगे क्या? बिल्कुल नहीं कहेंगे। अच्छा, ट्रेन का ड्राइवर मान लो यहाँ आ गया, अब ट्रेन कहाँ है? यहाँ तक है, क्या इसे पार करना बोलेंगे? बिल्कुल नहीं बोलेंगे। पार तब मानी जाएगी जब ट्रेन हमारी पूरी इस ब्रिज से बाहर आ जाएगी। बात समझ आ गई? मतलब ट्रेन का ड्राइवर यहाँ पे होगा अब कहीं, यहाँ तक बात क्लियर हो गई। मतलब ट्रेन के ड्राइवर ने यहाँ से लेके यहाँ तक दूरी जो तय की वो उसे पार करने में दूरी तय करनी पड़ेगी। तो ये दूरी होगी कितनी? तो यहाँ से यहाँ तक क्या है? ब्रिज है, तो ये क्या है? पुल की दूरी होगी, और यहाँ से यहाँ तक क्या है? रेलगाड़ी की दूरी होगी। तो बस यहाँ पे मैं आपको यही चीज़ बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जब भी पुल को पार करेंगे हम, करा जाएगा, तो जो समय लगेगा उसमें जो दूरी होगी वो पुल की दूरी और रेलगाड़ी की दूरी दोनों बराबर होंगी, मतलब दोनों को ऐड करके रखा जाएगा, ठीक है। पुल की दूरी मतलब जहाँ भी Distance की बात आएगी तो Distance क्या होगा? ब्रिज की लंबाई और ट्रेन की लंबाई दोनों को ऐड करके रखा जाएगा, ठीक है। इतनी बात यहाँ तक क्लियर हो गई। इसके बाद एक बात और समझ लो, कई बार पुल की जगह पे क्या होगा? सुरंग होगा, तो सुरंग के लिए भी यही सेम कॉन्सेप्ट लगेगा, ठीक है।
तो ये चीज़ आपको याद रखना है। बाकी का पोल वाला कॉन्सेप्ट अलग होगा। पोल में क्या है, पोल की कोई लंबाई थोड़ी ना होती है, तो पोल में क्या होगा, जो ये चीज़ ऐड नहीं की जाएगी, वहाँ ओनली ट्रेन की ही क्या होगी, लंबाई ली जाएगी। क्वेश्चन देखते हैं, एक रेलगाड़ी और एक प्लेटफॉर्म की लंबाई परस्पर बराबर है, तो प्लेटफॉर्म है या पुल है, ठीक है, या सुरंग है, एक ही बात है। एक रेलगाड़ी और एक प्लेटफॉर्म की लंबाई परस्पर बराबर है, लंबाइयाँ रेलगाड़ी की और प्लेटफॉर्म की बराबर हैं, ठीक है। यदि 90 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से एक मिनट में पूरा प्लेटफॉर्म पार कर देती है, मतलब ये कहीं पे प्लेटफॉर्म है, ठीक है, ये प्लेटफॉर्म है और यहाँ पे क्या है, ये हमारी ट्रेन है, ठीक है, ये ट्रेन है। अब ये पार करेगी प्लेटफॉर्म को तो कहीं ट्रेन इस तरीके से पहुँच जाएगी तभी तो पार होगा। मतलब दूरी कितनी तय करनी होगी, यहाँ से लेके यहाँ तक। तो ये तो क्या है, प्लेटफॉर्म की लंबाई है यहाँ तक, और इसके बाद क्या है, ट्रेन की लंबाई है। हालांकि हमें क्वेश्चन में दोनों लंबाइयाँ बराबर दे दी हैं, तो इसको भी हम एक्स मान लेंगे, इसको भी एक्स मान लेंगे, बहुत सिंपल है। उसके बाद क्या है, यदि 90 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से एक मिनट में पूरा प्लेटफॉर्म पार करती है, बस हमें फॉर्मूला अपना लगा लेना है, distance is equal to time into speed, ठीक है। अब क्या है, डिस्टेंस कितनी पार करनी है, प्लेटफॉर्म की लंबाई और ट्रेन की लंबाई, तो कितनी हो गई टू एक्स। अब Time कितना है, एक मिनट है, तो एक मिनट को हम सेकंड में बदल लेंगे, साठ सेकंड हो गए। इसके बाद Speed कितनी है, नब्बे किलोमीटर पर घंटा, तो किलोमीटर पर घंटा को मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए पाँच बटे अठारह से गुणा कर देंगे। देखो अब क्या है, Speed की यूनिट क्या है, मीटर पर सेकंड में आ गई Speed, और समय हमारा किसमें था, सेकंड में है, तो देखो सेकंड से सेकंड कट गया, मीटर बचा, मतलब हमारी डिस्टेंस अब मीटर में आएगी। इतनी बात तो आपको समझ आती होगी। अब इसे कट कर दो, अठारह से नब्बे कट करोगे पाँच आ जाएगा, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, साठ गुणा पच्चीस आ जाएगा, पाँच पाँच की गुणा, और यहाँ पे क्या है, टू एक्स है, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ कट भी कर सकते हैं तो तीस आ जाएगा, और तीस और पच्चीस की गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, सात सौ पचास आ जाएगा, ठीक है, सात सौ पचास आ गया। तो सात सौ पचास ये क्या आ गया, ट्रेन, ये ट्रेन की लंबाई आ गई, ठीक है, ट्रेन की लंबाई आ गई। हालांकि ट्रेन और प्लेटफॉर्म की लंबाई दोनों बराबर है, तो सात सौ पचास यहाँ पे राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। क्या है कि एक रेलगाड़ी है, वो 800 मीटर और 400 मीटर लंबे दो पुल हैं, उनको 100 सेकंड और 60 सेकंड में पार कर जाती है, रेलगाड़ी की लंबाई क्या होगी। क्वेश्चन देखने में जितना छोटा है उतना ही क्वेश्चन अच्छा है। ये क्या है कि एक 800 मीटर लंबा कोई पुल है, इस तरीके से पुल होगा, ठीक है, इस तरीके से कोई पुल है 800 मीटर लंबा, इसको रेलगाड़ी जो पार करती है वो कितना समय लेती है, 100 सेकंड, ठीक है, ये 800 मीटर लंबा है। दूसरा क्या है, एक पुल छोटा है, वो कितना है, 400 मीटर लंबा है, और इसको पार करने में लेती है 60 सेकंड। तो कई लोग तो ये सोच रहे होंगे यहाँ पे कि 800 मीटर को पार करने में 100 सेकंड ले रहा है तो 400 मीटर को पार करने में 85 सेकंड लेना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि पुल को जब जब पार करना होगा तो ट्रेन को अपनी लंबाई को भी तो पार करना होगा। ट्रेन जब कहीं ऐसे आ जाएगी यहाँ पे तो ये पुल पार माना जाएगा। तो मतलब डिस्टेंस हमें यहाँ से लेके यहाँ तक की तय करनी पड़ेगी, मतलब जो पुल की लंबाई होगी प्लस जो ट्रेन की लंबाई होगी, दोनों को ऐड किया जाएगा। लास्ट अभी वीडियो में हम लोगों ने देखा था। तो ट्रेन की लंबाई है उसे हम x मान लेते हैं सिंपली। अब क्या है यहाँ पे देखो कि डिस्टेंस दी है और Time दिया है, Speed हमारी क्या है ट्रेन की वो सेम है। यहाँ पे क्वेश्चन में ये चीज़ आप समझ गए होंगे, Speed क्या है, सेम है। तो Speed सेम है तो फॉर्मूला क्या होता है, distance is equal to speed into time. तो Speed क्या हो जाएगा, distance upon time. Speed same है तो दोनों केस की Speed को बराबर कर दो, हमारा आंसर आ जाएगा। कैसे बराबर करेंगे, देखो डिस्टेंस अपॉन Time है तो पहले केस में डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, ये ट्रेन की लंबाई x मान लो, तो पहले केस में कितनी हो जाएगी 800 प्लस एक्स और Time कितना लगेगा 100 सेकेंड का, ठीक है। अब बराबर में दूसरे केस में क्या है, 400 प्लस एक्स होगा, ट्रेन ऐसे कहीं पार करेगी तो क्या हो जाएगा 400 प्लस एक्स और समय कितना लगेगा 60। अब यहाँ पे देख लो 800 मीटर में है और 100 सेकंड में है, 400 मीटर में है और 60 सेकंड में है, तो हमें चेंज नहीं करना, हमारा आंसर आएगा वो मीटर में ही डायरेक्ट आएगा और मीटर में ही हमसे पूछा गया। तो यहाँ पे देखो कट भी कर सकते हैं, ये जीरो से जीरो कट हो गया और ये सिक्स से ऐसे करोगे तो यहाँ पे फाइव, यहाँ पे थ्री। अब इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो तो ये थ्री इस साइड में चले जाएंगे तो कितने हो जाएंगे चौबीस सौ और ये तीन एक्स और यहाँ पे कितना है दो हज़ार और प्लस एक्स। अब क्या है, नहीं फाइव एक्स हो जाएगा, यहाँ पे फाइव से मल्टीप्लाई होगी। अब ये थ्री एक्स इस साइड में आ जाएंगे तो कितना बचेगा टू एक्स, और ये दो हज़ार इस साइड में चले जाएंगे तो यहाँ पे क्या आएगा चार सौ, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा दो सौ, ठीक है। एक्स बराबर दो सौ आ जाएगा। सिंपल से आराम से ये क्वेश्चन आप कर लेंगे, समझ भी आपको आ गया होगा, ठीक है। इसके बाद में देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 800 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 78 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है। यदि वह एक सुरंग एक मिनट में पार कर जाती है तो सुरंग की लंबाई क्या होगी। सुरंग आ गई है तो क्या करना है कि सुरंग की लंबाई और रेलगाड़ी की लंबाई यहाँ पे टोटल डिस्टेंस हो जाएगी, तो डिस्टेंस हमारी क्या हो जाएगी, सुरंग की लंबाई हम एक्स मान लेते हैं और जो ट्रेन की लंबाई है 800 मान लेते हैं। इसके बाद हमारी क्या है, Speed कितनी दी है, Speed कितनी है 78 किलोमीटर पर घंटा है, लेकिन मीटर में पूछा गया है तो इसे भी मीटर पर सेकंड में चेंज कर लो, तो क्या हो गया मीटर पर सेकंड हो गया। डिस्टेंस हमारी मीटर में है तो हमारा समय कितना है एक मिनट है, तो समय को भी क्या करो सेकंड में चेंज कर लो, तो क्या हो गया 60 सेकंड। अब सब चीज़ सेकंड में हो गई, मीटर और सेकंड में, तो हमारा आंसर डायरेक्ट क्या आएगा मीटर में आएगा।
अब हमें क्या है, बस फॉर्मूला लगा देना है। यहाँ पे क्या है, distance is equal to speed into time, और यहाँ पे स्पीड कितनी है, एग्जाम में ये अलग अलग करके नहीं लिखना है। एग्जाम में देखो क्या करना है, डायरेक्ट लिखना है, देखना है कि distance is equal to speed into time. Speed कितनी है, अठहत्तर किलोमीटर पर घंटा, लेकिन हमें मीटर पर सेकंड में करना है तो पाँच बटे अठारह से गुणा। समय कितना है, एक मिनट, और हमें सेकंड में करना है तो साठ, और बराबर डिस्टेंस आ जाएगी। डिस्टेंस यहाँ पे देखना, थोड़ा ध्यान देना कि x प्लस आठ सौ है और x हमारी क्या है, सुरंग की लंबाई है। सुरंग की लंबाई कितनी है, x है, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे इसे सॉल्व कर लो, छः से काटोगे तो ये दस आ जाएगा और तीन से इधर काटोगे तो तीन दूनी छः हो जाएगा, एक बचा अठारह और छब्बीस आ जाएगा। अब छब्बीस और पाँच और दस की गुणा की जाएगी तो छब्बीस और पाँच की गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा, एक सौ तीस, और दस से गुणा करेंगे तो तेरह सौ आ जाएगा। कई साथी डायरेक्ट तेरह सौ आंसर यहाँ पे लगा देंगे, जो कि हो जाएगा गलत। क्यों? क्योंकि इधर क्या है, x प्लस आठ सौ है, x की वैल्यू पाँच सौ आएगी और हमें x की वैल्यू ही हमसे पूछी थी सुरंग की लंबाई, तो आंसर हमारा क्या होगा, पाँच सौ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 36 किलोमीटर पर घंटे की गति से चलने वाली 120 मीटर लंबी रेलगाड़ी 360 मीटर लंबे पुल को कितने सेकंड में पार करेगी? तो यहाँ पे हमें बहुत ही आसानी होगी क्योंकि रेलगाड़ी और पुल की लंबाई दोनों की दे रखी है, तो हमारी डिस्टेंस जो कवर की जाएगी वो क्या हो जाएगी, 120 प्लस 360, तो कितनी हो जाएगी, 480 हो जाएगी मीटर में। इसके बाद क्या है कि स्पीड दे रखी है, हमें क्या निकालना है, समय निकालना है, तो स्पीड दे रखी है, स्पीड किस में दे रखी है, 36 किलोमीटर पर घंटे में। इसे मीटर पर सेकंड में चेंज करना है तो क्या करेंगे, पाँच बटे अठारह से गुणा कर लेंगे तो ये चेंज होके क्या आ जाएगी, दस मीटर पर सेकंड आ जाएगी। देखो यूनिट का क्या खेल है, यूनिट का ये है कि speed is equal to distance upon time formula होता है। अब डिस्टेंस जिस किसी में रख दी जाएगी, समय किसी में रख दिया जाएगा, वो यूनिट हो जाएगी। मतलब समय हमारा मिनट में दे दिया है, डिस्टेंस हमारी किलोमीटर में दे दी है, तो हमारी यूनिट क्या आ जाएगी, किलोमीटर पर मिनट। तो इसे हम चेंज कर लेंगे, ठीक है, कि एक मिनट में इतना किलोमीटर चल रहा है तो एक घंटे में कितना किलोमीटर चलेगा, ठीक है, तो उसे ही हमें चेंज करना होता है। तो हमारी डिस्टेंस और यहाँ पे स्पीड दे रखी है, समय पूछा है, तो फॉर्मूला क्या होता है, D is equal to S into T. Time निकालना है तो time is equal to distance upon speed. Distance कितनी है, 480 है, स्पीड कितनी है, 100 है, इसे कट कर 10 है तो कितना आ जाएगा, 48 सेकेंड यहाँ पे क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ऑप्शन पहला यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, समझ आ गया। इसके बाद में क्या है देखते हैं कि 100 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है और रेलवे लाइन के समीप खड़े एक व्यक्ति को पार करने में, बात समझना कि कोई यहाँ पे व्यक्ति खड़ा है अब, ठीक है, कोई एक व्यक्ति खड़ा है, अब इसको ट्रेन जब पार करेगी ठीक है, इसको जब ट्रेन पार करेगी तो ट्रेन को मान लो बिल्कुल व्यक्ति के पास में खड़ा है, ये ये ट्रेन का क्या है, इंजन है, ठीक है, ये ड्राइवर बैठा है, इसे जब पार करना होगा इसे, तो ये कहाँ पे पहुँच जाएगा जब पार माना जाएगा, ये बिल्कुल ट्रेन का एंड यहाँ पे होगा और ड्राइवर इसका होगा कहीं यहाँ पे होगा, ठीक है, तब क्या माना जाएगा, ट्रेन पार होगी। तो ट्रेन के ड्राइवर को ने कितनी यहाँ पे डिस्टेंस तय की, यहाँ से लेके यहाँ तक, ये क्या है, मतलब यहाँ से क्या, यहाँ से ये देखी जाएगी, तो यहाँ से ये डिस्टेंस मतलब जो इसके बीच की डिस्टेंस है ये क्या होगी, जो मतलब इंसान खड़ा है उसकी चौड़ाई होगी, तो इंसान की चौड़ाई तो यहाँ पे बिल्कुल निगलेक्ट यहाँ पे कर देंगे, ठीक है। तो क्या होता है, जीरो के करीब रख देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ ट्रेन की लंबाई को पार करना होता है। इसलिए जब भी किसी पोल को पार करने की बात आए, ठीक है, किसी स्ट्रीट लाइट की बात आए, किसी व्यक्ति को पार करने की बात आए, तो इन सब केसों में क्या करते हैं, सिर्फ ट्रेन की लंबाई को लिया जाता है। तो यहाँ पे हमारी डिस्टेंस क्या होगी, सौ मीटर होगी। Speed दे रखी है, Speed कितनी है, तीस किलोमीटर प्रति घंटा है, और सेकंड में समय पूछा है, तो इसे इसे क्या करें, मीटर पर सेकंड में चेंज कर दें, ये मीटर पर सेकंड में आ गई। अब एक व्यक्ति को पार करने में कितना समय लगेगा, समय लगेगा कैसे, फॉर्मूला लगा लो, distance distance is equal to speed into time. तो Speed कितनी है, तीस गुणा पाँच बटा अठारह, और समय कितना है, और यहाँ पे क्या है, डिस्टेंस इधर कितनी है, सौ है, और समय क्या है निकालना है, तो टी मान लिया। अब देखो यहाँ पे जीरो से ये जीरो कट जाएगा, सब मल्टीप्लाई में है, पाँच से ये काटोगे तो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, और तीन से ये काटोगे तो छः आ जाएगा, तो क्या आएगा, टी अपॉन में सिक्स आ जाएगा, इधर टू, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो टी बराबर कितना आ जाएगा, बारह सेकेंड आ जाएगा, ठीक है, समझ आ गया, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, रेलगाड़ी किसी खंबे को साठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तीस सेकंड में पार करती है, ठीक है। अब देखो डायरेक्ट करेंगे, क्या है, रेलगाड़ी की लंबाई याद करो, तो रेलगाड़ी की लंबाई क्या है, distance is equal to speed into time, ठीक है। Speed क्या है, साठ किलोमीटर पर घंटा है, मीटर में आंसर पूछ रहे हैं तो इसे क्या करो, मीटर पर सेकंड में चेंज करो, और समय क्या है, तीस सेकंड है, तीस से गुणा करो, ठीक है। इसे कट कर दो छः से, तो यहाँ दस आ जाएगा, और तीन से इसे कट करोगे यहाँ पे दस आ जाएगा, तो दस और दस की गुणा करोगे सौ और पाँच की करोगे क्या है, पाँच सौ मीटर यहाँ पे हो जाएगा आंसर, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे क्या है, बारह सौ मीटर लंबे किसी पुल के दोनों ओर दो व्यक्ति खड़े हैं, ठीक है। एक कोई पुल है इस तरीके से, और इसकी लंबाई कितनी है, बारह सौ मीटर है। यहाँ पे एक व्यक्ति खड़ा है और एक व्यक्ति क्या है, यहाँ पे खड़ा है, ठीक है। अब क्या है, यदि वो एक दूसरे की ओर क्रमशः पाँच मीटर प्रति मिनट ठीक है, और 10 मीटर प्रति मिनट की चाल से चल रहे हैं, तो वह कितने मिनट में एक साथ मिलेंगे। हालांकि इनकी Speed बहुत कम दी है क्वेश्चन में, क्योंकि पाँच मीटर तो एक मिनट में कोई भी बिल्कुल रेंग के चलेगा तब भी पहुंच जाएगा, लेकिन चलो जो भी डाटा हमें दिया है उससे हमें समझना है। पाँच मीटर प्रति मिनट का मतलब बस यही हुआ कि एक मिनट में बस पाँच मिनट चलते हैं। ऐसे ही होता है, जैसे पचास किलोमीटर पर घंटे का मतलब होता है कि एक घंटे में पचास किलोमीटर चल जाता है। चलो जो भी दिया है, यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट हमें समझना होगा कि दोनों अगर एक दूसरे की तरफ चलते हैं, जैसे ये इधर चला ये इधर चला, तो हमेशा क्या होता है, इनकी Speed ऐड हो जाती है, जो रिजल्टेंट Speed आती है वो ऐड हो जाती है। और जब एक इस तरफ चल रहा है दूसरा इस तरफ चल रहा है, मान लो ये दस की Speed से चल रहा है, ये पाँच की Speed से चल रहा है, तो यहाँ क्या होगा, इनका डिफरेंस निकाला जाता है और माइनस होता है, ठीक है। तो ये पाँच का, यहाँ पे कुछ ऐसे समझने की कोशिश करो, जैसे कई बार आप क्या होगा कि ट्रेन में आप बैठे होगे, ठीक है, ट्रेन आपकी इस साइड को जा रही है, दूसरी ट्रेन क्या है इस साइड से आती है, एकदम क्रॉस कर जाती है, तो देखते हो आपको Speed कितनी ज़्यादा लगती है। क्यों लगती है? क्योंकि परिणामी Speed होती है वो दोनों की ऐड हो जाती है। मतलब आपकी ट्रेन अस्सी की Speed से चल रही, इधर वाली सौ की, तो आपको फील होता है एक सौ अस्सी किलोमीटर पर घंटा, ठीक है। ऐसे ही कई बार आप कई बार प्लेटफॉर्म पे ट्रेन में बैठे होगे और दूसरी ट्रेन इधर को, मतलब दूसरी ट्रेन भी होगी, अब आपकी ट्रेन भी इस साइड से चल रही होगी, ये भी ट्रेन इसी साइड में चल रही होगी, हालांकि आपकी ट्रेन सीधी चली जाएगी और ये ट्रेन ऐसे घूम के अपने दूसरे रूट पे चली जाएगी। लेकिन तो आपको कई बार लगता है कि इधर देखते होगे आपकी इस खिड़की पे कोई बैठा है, आप इस खिड़की पे बैठे हो, तो आपको लगता है हमारी ट्रेनें चल ही नहीं रही हैं। क्यों? क्योंकि पता चलता है इसकी भी Speed कितनी होती है, लगभग मान लो स्टार्टिंग में बीस होगी, इसकी भी बीस के करीब है, तो बराबर में जब चलती हैं तो क्या हो जाता है, बीस माइनस बीस बराबर जीरो, तो हमें लगता है कि दोनों ट्रेनें खड़ी हैं, ठीक है। तो जब जब एक तरफ चलेगी तो माइनस हो जाएगा और एक दूसरे की तरफ आएंगी तो प्लस हो जाएगा। इतनी बात आपको समझ लेनी है, बहुत ही आसान थी, ठीक है। अगर समझ आ गई है तो इस क्वेश्चन को अब करते हैं। बारह सौ मीटर लंबे पुल को दो व्यक्ति खड़े हैं, एक दूसरे की ओर क्रमशः चलेंगे, तो एक दूसरे की ओर चलेंगे तो प्लस हो जाएगा, तो पाँच और दस ऐड हो जाएगा, कितना हो जाएगा मीटर पर मिनट, ठीक है, के हिसाब से चले हैं। वह कितने समय में एक साथ मिलेंगे, कितने समय में एक साथ मिलेंगे, तो इन्हें Distance कितनी, ये तो इनकी Speed आ गई, ठीक है। अब Distance इन्हें कितनी पार करनी है, बारह सौ बारह सौ मीटर पार करनी है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन में सेकेंड ही होगा फ्रेंड्स, ठीक है, क्योंकि सेकंड से बहुत, सेकंड को ज़्यादा फास्ट हो गया। चलो ठीक है, मिनट ही रहने दो। हमारा, हमें यूनिट देखनी है। देखो यहाँ हमारी जो डिस्टेंस है वो मीटर में है, ठीक है, और हमारी जो स्पीड है वो मीटर पर मिनट में है। तो यहाँ पे देखो हमें क्या निकालनी है कि समय निकालना है। तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, D is equal to S into T, time निकालना है तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड। अब देखो अगर डिस्टेंस हमने मान लो मीटर में रखी और हमने समय किसमें रखा, मिन, मीटर पर मिनट में, तो देखो ये मीटर हो जाएगा और ये नीचे वाला ये भिन्न पलट जाएगी तो क्या हो जाएगा, मिनट ऊपर पहुंच जाएगा और नीचे क्या आ जाएगा, मीटर आ जाएगा। तो मीटर से मीटर कट जाएगा, मतलब हमारा आंसर मिनट में आएगा और हमें आंसर मिनट में चाहिए भी। तो बस रख देंगे हम, डिस्टेंस कितनी है बारह सौ है और हमारी स्पीड कितनी है पंद्रह है, इन्हें कट कर दो तो अस्सी आ जाएगा यहाँ पे क्या है आंसर, ठीक है। अब देखते हैं एक नेक्स्ट क्वेश्चन। दो रेलगाड़ियाँ जिनकी लंबाइयाँ दी गई हैं विपरीत दिशाओं में क्रमशः पैंतालीस और बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से समांतर पटरियों पे चल रही, विपरीत दिशाओं में चल रही। इस बार एक ये है, एक ये, एक इधर जा रही है, एक इधर जा रही है। विपरीत दिशाएं हैं तो हमेशा क्या बने हो जाएगा, प्लस हो जाएगी इनकी चाल। तो कितनी प्लस होकर इनकी चाल हो जाएगी, पैंतालीस और बहत्तर को ऐड करेंगे तो सात एक सौ सत्तर आ जाएगी, ठीक है, किलोमीटर पर घंटा। इसके बाद क्या है, दो रेलगाड़ियां जिनकी, अब रेलगाड़ियों को भी जब पार करना होगा तो चीज़ समझना कि रेलगाड़ियां क्या है, पार तब मानी जाएंगी जब एक रेलगाड़ी ऐसे होगी, इसका ड्राइवर यहाँ पे कहीं होगा, दूसरी यहाँ पे पहुँच गया होगा ड्राइवर इसका, तब पार माना जाएगा। मतलब टोटल डिस्टेंस पता कितनी इन्हें तय करनी होगी, वो होगी इस ट्रेन की लंबाई और इस ट्रेन की लंबाई, मतलब वन की लंबाई और टू की लंबाई ऐड होगी। तो यहाँ पे भी क्या है, ये डिस्टेंस हमारी क्या है, ऐड हो जाएगी। तो डिस्टेंस क्या हो जाएगी, एक सौ पाँच और नब्बे ऐड कर लोगे तो एक सौ पचानवे मीटर हो जाएगी। बात समझ आ गई, ये आ गई। और यहाँ पे क्या है, हमारी स्पीड आ गई। अब हमें क्या है, समय निकालना है, समय निकाल देंगे। फॉर्मूला लगाओ, distance is equal to speed into time, और क्या है, time is equal to distance, तो डिस्टेंस एक सौ पचानवे मीटर, और यहाँ पे क्या है कि अपॉन में क्या जाएगी, स्पीड, स्पीड कितनी है एक सौ सत्रह। अब ये किलोमीटर पर घंटे में तो मीटर पर सेकंड में करो तो पाँच बटे अठारह हो जाएगा, ठीक है, पाँच बटे अठारह है तो अठारह क्या हो जाएगा यहाँ पे ऊपर पहुँच जाएगा। इतनी बात आपको समझ आती होगी, भिन्न है पलट जाएगी, ठीक है। तो इसे यहाँ पे रफ कर दो। अब इसे सॉल्व करो, देखो कैसे सॉल्व होगा ये, ठीक है। देखो ये तीन से कट जाएगा क्योंकि सात और दो नौ हो गया, तो तीन तीन नौ और सत्ताईस, तीन नेमा सत्ताईस, ठीक है। इसके बाद क्या है, तीन से इसे काट दो, छः आ गया। इसके बाद में क्या है, इसे फिर से काट दो तीन से, तो यहाँ पे क्या आ गया, तेरह आ गया, यहाँ पे दो आ गया। अब तेरह से इसे काट दो, तेरह एकम तेरह, पैंसठ हो गया, तेरह पंजे पैंसठ, ठीक है। अब पाँच से इस पंद्रह को काटोगे तो यहाँ पे तीन आ जाएगा, तो तीन और दो की गुणा हो जाएगी, तीन और दो की गुणा हो जाएगी तो कितना आंसर आ जाएगा हमारा, छः सेकंड आ जाएगा। क्योंकि जब एक ट्रेन इधर से पार हो रही, एक इधर से पार हो रही, तो लगभग इतना ही समय लगेगा। आप कई बार देखते होगे ट्रेन में बैठे हो, दूसरी साइड से ट्रेन आ जाती है, तो पार होने में आपको इतना ही समय लगता है, छः सात आठ दस सेकंड का ही समय लगता है, क्योंकि स्पीड उनकी आपस में होती है वो ऐड हो जाती है। तो यहाँ तक समझ आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या है, ए और बी 20 किलोमीटर दूरी पर हैं। ए 4 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चल रहा है, बी 6 किलोमीटर की गति से चल रहा है। वे 7 बजे सुबह एक दूसरे की ओर चलना शुरू किए तो वो कब मिलेंगे? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है बिल्कुल। क्या है, ये 20 किलोमीटर की डिस्टेंस है, एक बंदा यहाँ पे है, दूसरा कहाँ पे है, यहाँ पे है। अब क्या है, 20 किलोमीटर की डिस्टेंस है, अब ये इधर से चल रहा है, ये इधर से चल रहा है, तो सबसे पहले तो इनकी जो स्पीड होगी वो ऐड हो जाएगी, चार और छः कितनी हो जाएगी, 10 किलोमीटर पर घंटा। इतनी बात समझ आ गई। अच्छा, यहाँ हमें चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्यों नहीं पड़ेगी? क्योंकि घंटे में ही हमारा आंसर आ जाएगा, क्योंकि सात बजे चला तो देखना कितना समय लगेगा। और डिस्टेंस कितनी है यहाँ पे, 20 किलोमीटर है। अब हमें समय निकालना है तो फॉर्मूला क्या होता है, समय is equal to distance upon speed हो गया उसी से। तो डिस्टेंस कितनी है 20, स्पीड कितनी है 10, इसे कट कर दो तो आंसर क्या आ जाएगा, दो घंटा। अब एक बात बताओ कि सात बजे चलना शुरू किया सुबह और दो घंटे बाद मिलेगा तो समय कितना हो गया होगा, नौ बज गया होगा। सिंपल है एकदम, आसानी से आप कर देंगे इसे भी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे क्या है, चौरासी किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही एक ट्रेन विपरीत दिशा में छः किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रहा एक आदमी आदमी को चार सेकंड में पार करती है, गाड़ी की लंबाई क्या होगी। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कोई एक ट्रेन है वो इस तरीके से जा रही है, ठीक है, ये ड्राइवर बैठा है और एक जो एक कोई बंदा यहाँ पे खड़ा है, एक व्यक्ति खड़ा है, ये इस साइड में जा रहा है, लेकिन ट्रेन इधर चल रही है, ये भी अपना इधर चला पड़ा है फटाफट फटाफट। तो इसकी स्पीड कितनी है, छः किलो छः किलोमीटर पर घंटा, और ट्रेन की कितनी है, चौरासी किलोमीटर पर घंटा है। तो क्या है कि समय पार करने में इसको चार सेकंड का लगा। तो एक बात समझो कि जो रिजल्टेंट स्पीड होगी या परिणामी जो गति होगी वो कितनी हो जाएगी, अलग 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 अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं तो ऐड हो जाएगी, तो स्पीड कितनी हो जाएगी, चौरासी और छः ऐड हो जाएंगे तो 90 किलोमीटर पर घंटा की हो जाएगी। बस यही चीज़ इसमें थी। समय कितना है, चार सेकंड का है। Distance निकालनी है तो distance is distance is equal to speed into time. बस हमें ख्याल इतना रखना है कि Speed किलोमीटर पर घंटे में है और ये सेकंड में है, तो इसे मीटर पर सेकंड में चेंज कर लो। तो यहीं पे कर लो मीटर पर सेकंड में चेंज इंटू फोर से मल्टीप्लाई, ये से कट कर दिया, पाँच आ गया, और पाँच और पाँच की गुणा की पच्चीस और चार से गुणा की तो सौ, इतना मीटर। तो ये क्या है, ट्रेन की Distance होगी, क्योंकि जब भी व्यक्ति को पार करेगी तो ट्रेन खुद की लंबाई के बराबर ही Distance को कवर करती है, और ब्रिज के केस में, सुरंग के केस में उसकी भी ऐड हो जाती है। तो बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन होता है। इसमें क्या होता है, दो ट्रेनें होती हैं और इसमें ये कभी एक ट्रेन दूसरी ट्रेन को पार करने का समय पूछ लेता है, लंबाई पूछ लेता है। कभी ये होता है कि दूसरी ट्रेन में कोई बंदा बैठा होता है, व्यक्ति बैठा होता है, उसको पार करने में समय या ट्रेन की लंबाई वहाँ पे पूछ ली जाती है। दोनों टाइप के प्रश्न देखते हैं यहाँ पे। चलो ये पहला प्रश्न यहाँ पे है, समान लंबाई वाली दो ट्रेन एक ही दिशा में 46 किलोमीटर प्रति घंटा और 36 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से समांतर लाइनों पर चल रही हैं। दो पटरियां हैं इस तरीके से, इन पे चल रही हैं, एक ये है और एक ये ट्रेन है, ठीक है। इस तरीके से जा रही है, मान लो ये 46 की Speed से जा रही है और ये 36 की Speed से। तो तेज़ गति वाली ट्रेन धीमी गति वाली ट्रेन को पीछे छोड़ देगी, इतनी तो बात क्लियर है, ठीक है। लेकिन छोड़ने में समय कितना लगेगा, 36 सेकंड का लगेगा, ठीक है। तो प्रत्येक ट्रेन की लंबाई क्या होगी, यहाँ पे ये क्वेश्चन हमें करना है। तो एक बात मेरी समझने की कोशिश करना, ट्रेन दूसरी ट्रेन को तभी छोड़ देगी, मान लो पीछे से आ रही है, ठीक है, अगर Speed वाली ट्रेन पीछे से आ रही है तो वो क्या करेगी, मान लो यहाँ से आई तो पहले तो ये मतलब ये वाली धीमी है तो इसको पार करेगी, ठीक है, इसको पार करेगी और साथ में ही क्या है फिर खुद को पार करेगी, ठीक है। तो जो धीमी गति वाली होगी ट्रेन उसकी लंबाई और खुद की लंबाई दोनों को पार करेगी। देखो यहाँ पे एक चीज़ और समझने की कोशिश करना, जैसे रिलेट रिलेटिव Speed का कॉन्सेप्ट लगेगा ही लगेगा, तो 46 में से 36 जाएगा तो 10 किलोमीटर पर घंटे की हमें फील होगा कि हाँ 10 किलोमीटर पर घंटे की Speed से जो तेज़ वाली है वो चल रही है। तो हम दूसरी को क्या मानेंगे, रिलेटिव Speed वाले कॉन्सेप्ट में यही होता है, जिसके जिसके रिस्पेक्ट में लेते हैं वो चीज़ क्या हो जाती है, फिक्स हो जाती है। तो ये एक तरीके से क्या मानेंगे कि जो 36 वाली है ये एक तरीके से ब्रिज बन जाएगा यहाँ पे, ठीक है, फिक्स हो जाएगी। तो अगर अब फिक्स अगर हो गया तो क्या है, इसको पार करेगी और साथ ही साथ खुद को पार करेगी, तो लंबाइयाँ क्या हो जाती हैं, दोनों ऐड हो जाती हैं। बस इतनी सी बात यहाँ पे थी, ठीक है। तो इतनी सी बात यहाँ पे क्लियर हो गई होगी। तो मान लो दोनों ट्रेनों की लंबाइयाँ एक्स एक्स मान ली, तो टोटल यहाँ पे Distance कितनी हो जाएगी, टू एक्स हो जाएगी। फॉर्मूला क्या होता है, distance is equal to speed into time. Speed कितना हो जाएगा, दोनों का डिफरेंस दस हो जाएगा, और मीटर पर सेकंड में करना तो पाँच बटे अठारह से गुणा कर दो।
समय कितना लगता है, छत्तीस सेकंड में है, तो बहुत ही अच्छी बात है। इन्हें यहाँ पे क्या है, काट दोगे तो दो आ जाएगा और इधर क्या है, यहाँ पे आ जाएगा सौ आ जाएगा। यहाँ पे मैं ऑप्शन ई हंड्रेड भी यहाँ पे बिल्कुल रखना चाहूँगा। तो ऐसे केस में बहुत सारे लोग हंड्रेड आते पे हंड्रेड लगा देंगे, कुछ लोग तो इधर एक्स ही लेंगे, टू एक्स नहीं लेंगे। लेकिन बात समझने की कोशिश करना कि टू एक्स क्यों ले रहे हैं, क्योंकि ये ट्रेन उसको पार करेगी और ख़ुद को भी पार करेगी। तो यहाँ पे क्या है, टू एक्स बराबर वन हंड्रेड, तो एक्स बराबर फिफ्टी आ गया मीटर। ठीक है, अगले क्वेश्चन में आपको ये कॉन्सेप्ट और भी क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अब अगले अगले क्वेश्चन में देखिए कि दो रेलगाड़ियाँ हैं, एक ही दिशा में क्रमशः उनतीस किलोमीटर की स्पीड और उन और छप्पन किलोमीटर की स्पीड से चल रही हैं। तो तेज़ चलने वाली गाड़ी धीमी चाल वाली गाड़ी में बैठे व्यक्ति को दस सेकंड में पार कर दिए। अब देखो एक ट्रेन ये है और इसमें कहीं ये व्यक्ति बैठा है। अब जो ये तो मान लो है धीमी गति वाली, तो उनतीस वाली है। दूसरी क्या है, ट्रेन कहीं ये है, ठीक है, और ये क्या है, ये छप्पन की स्पीड से चल रही है, ठीक है। तो ये इस व्यक्ति को कैसे पार करेगी, इस व्यक्ति को पार तब करेगी जब इसका इस वाली ट्रेन का इंजन यहाँ पे होगा और यहाँ से लेके ये ट्रेन ऐसे यहाँ पे पहुँच जाएगी, तो ये व्यक्ति पार होगा, ठीक है। मतलब इस ट्रेन की पूंछ इस व्यक्ति के बराबर होगी और उससे पार हो जाएगी, तब ये पार होगा। मतलब ट्रेन कितनी यहाँ पे डिस्टेंस ट्रेवल करेगी, खुद की लंबाई के बराबर। बस यही कॉन्सेप्ट था लास्ट क्वेश्चन और इस क्वेश्चन का। व्यक्ति को बैठे पार करेगा तो क्या होगा, खुद की लंबाई के बराबर। तो यहाँ पे क्या है, जो डिस्टेंस होगी वो x ही ली जाएगी, ना कि x प्लस एक्स बराबर टू एक्स। बस बात अगर समझ आ गई तो distance is equal to speed. तो स्पीड कितनी होगी, इन दोनों का डिफरेंस होगा छप्पन और उनतीस का डिफरेंस, तो इन दोनों का डिफरेंस कितना हो जाएगा सत्ताईस, और किलोमीटर पर घंटे में तो मीटर पर सेकंड में चेंज कर दो, और इंटू समय कितना लेती है दस सेकंड, ठीक है। अब इसे यहाँ पे सॉल्व कर दोगे तो दो आ जाएंगे, नौ से काटो यहाँ तीन आ जाएंगे, और दो से इसे काटोगे तो पाँच आ जाएंगे। तो पाँच और पाँच की गुणा करोगे तो पच्चीस, और पच्चीस और तीन की करोगे पचहत्तर आ जाएगा। पचहत्तर क्या आ जाएगा, मीटर आ जाएगा। अब यहाँ पे टू एक्स नहीं हो, यहाँ पे भी अगर ऑप्शन में क्या हो सैंतीस दशमलव पाँच मीटर, तो ये आंसर नहीं होगा, आंसर क्या होगा, ये होगा, क्योंकि यहाँ पे ट्रेन सिर्फ खुद की लंबाई के बराबर पार करेगी, ठीक है। तो इतनी सी बात क्लियर समझ आ गई होगी। इसी टाइप के यहाँ से क्वेश्चन ट्रेन के पूछे जाते हैं। कुछ और इस चैप्टर के क्वेश्चन सभी देखेंगे, उनमें क्या होगा, उन कॉन्सेप्ट को मिला के कई बार क्या होता है, उन सब कॉन्सेप्ट को एक क्वेश्चन में दे देते हैं, तब थोड़े टफ लेवल का क्वेश्चन बना के पूछ देते हैं।